हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि दोस्तों whatsapp की delete chat को कैसे देखते हैं। यानी कि दोस्तों यदि आप whatsapp पे delete chat को रिकवर करना चाहते हो तो ही दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखना, अदरवाइज दोस्तों इस वीडियो को स्किप करके जा सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप के एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जो कि दोस्तों आप delete chat को दोस्तों चुटकियों में पता कर सकते हो। जैसे कि मान लो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके सामने दो फ़ोन लिया हूँ और ये दो फ़ोन इसलिए लिया हूँ ताकि दोस्तों मैं आपको लाइव यहाँ पे करके दिखा सकूं। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं दोस्तों यहाँ पे दो चैट को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से दोस्तों इस फ़ोन पर एक मैसेज कर देता हूँ। आपके सामने यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मैसेज आ चुका है। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि दोस्तों आपको कहीं से भी ये वीडियो फेक ना लगे, सारा सब कुछ लाइव चल रहा है। यहाँ से भी दोस्तों मैं एक मैसेज टाइप कर रहा हूँ ना, जैसे मैं कुछ भी यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये टाइपिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पे टाइपिंग दिखा रहा है। यानी दोस्तों ये जो whatsapp है अच्छे से अभी वर्क कर रहा है। अब यहाँ पे चलिए दोस्तों मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ कि दोस्तों whatsapp की delete chat को रिकवर कैसे करते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले ये वाला दोस्तों जो whatsapp है ना, मैं यहाँ पे इस तरह से बंद कर देता हूँ, पूरा का पूरा ही दोस्तों यहाँ पे बंद कर दिया। और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको फिर से एक मैसेज करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे दोस्तों लिख देता हूँ क्या हाल है, आपको यहाँ पे इस तरह से मैंने लिख दिया क्या हाल है। और यहाँ पे दोस्तों ये जो बंदा है ना, यहाँ पे तो मैसेज भेज दिया और दोस्तों यहाँ पे ये जो मैसेज है कुछ देर बाद आ भी जाएगा, देख सकते हो ये मैसेज आ भी गया। बट दोस्तों ये जो बंदा है ना, अपना फ़ोन दोस्तों कहीं घर पे रख दिया है या फिर दोस्तों उस समय अपने फ़ोन को पॉकेट में रखा है। बट दोस्तों ये जो बंदा है ना, इस मैसेज को यहाँ से डिलीट कर देता है, डिलीट फॉर एवरीवन कर देता है। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो मैसेज है इस बंदे ने पढ़ा ही नहीं और ये दोस्तों जो मैसेज है इस बंदे ने डिलीट कर दिया। तो दोस्तों आप इस मैसेज को कैसे देखोगे, आपके दोस्तों मन में कन्फ्यूजन बना रहेगा। आप दोस्तों पूरा दिन सोचते रह जाओगे कि आखिर इसने बंदे ने ऐसा क्या मैसेज किया था, कहीं मुझे गाली वगैरह तो नहीं दिया था। तो दोस्तों आप उसकी चुटकियों में पोल खोल सकते हो, आप उसका तुरंत पता लगा सकते हो कि तूने whatsapp के थ्रू मुझे क्या मैसेज भेजा था। दोस्तों मैं सारा सब कुछ अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूं। अभी आप यहां पे whatsapp को देखोगे ना तो दोस्तों यहां पे ये जो मैसेज है कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है, दिस मैसेज वाज डिलीटेड। तो अब दोस्तों बात आती है सेटिंग की, कौन सी सेटिंग करेंगे जिसका यूज करके दोस्तों हम whatsapp की डिलीटेड चैट को दोस्तों देखेंगे। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले करना क्या है कि ध्यान से इस वीडियो को देखना है और यदि आपको फ़ायदा मिले, पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पे दोस्तों अभी वीडियो को स्किप मत करना, यहाँ पे सेटिंग के अंदर आने हैं। सेटिंग के अंदर आओगे ना तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये जो सर्च बार होता है ना सेटिंग का, यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे नीचे ये देख सकते हो नोटिफिकेशन स्टेटस बार मिलता है। यहाँ पे दोस्तों स्लोली स्लोली यहाँ पे इस तरह से स्क्रॉल करोगे ना तो नोटिफिकेशन के नाम से दोस्तों बहुत ढेर सारी सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाती है। बट दोस्तों आप यहाँ पे ढूंढ नहीं पाओगे। जैसे मैनेज नोटिफिकेशन के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आप बहुत सारी यहाँ पे दोस्तों सेटिंग को ढूंढते ही रह जाओगे। तो आप यहाँ पे दोस्तों ये जो सर्च बार है ना, यहाँ पे आना, ये जो सर्च बार है आपको यहाँ पे ध्यान से देख लो क्या लिखना है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन लिख देना है इस प्रकार से।
नोटिफिकेशन लिखने के बाद आपको यहाँ पे स्पेलिंग का ध्यान रखना है, नोटिफिकेशन ही लिखना है आपको। नोटिफिकेशन लिख के दोस्तों इसके बाद स्पेस दे देना है, हिस्ट्री लिख देनी है आपको। नोटिफिकेशन हिस्ट्री लिख के इस तरह से सर्च कर देना है, जिस प्रकार से आप यहाँ पे देख पा रहे हो। यहाँ पे ये सेटिंग आ जाएगा, आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है नोटिफिकेशन हिस्ट्री के ऊपर। अब यहाँ पे देखोगे तो आपके सामने यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का एक बटन है, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से इस सेटिंग को ऑन कर देना है। यहाँ से इस सेटिंग को ऑन करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे डिलीट मैसेज को आप चुटकियों में देख पाओगे तुरंत ही दोस्तों कि आखिर इस बंदे ने क्या मैसेज लिख के भेजा था। यानी कि दोस्तों whatsapp की डिलीटेड चैट को देख सकते हो, डिलीटेड मैसेज को रिकवर कर सकते हो। रिकवर यहाँ पे आपको फिर से मैं लाइव यहाँ पे मैसेज करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे ये whatsapp अभी मैंने ओपन नहीं किया है और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हाउ आर यू. यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस प्रकार से लिख दिया हाउ आर यू. और ये दोस्तों ये जो मैसेज है ना यहाँ पे डबल टिक जैसे लगेगा यहाँ पे आ जाएगा और ये देख सकते हो कि मैसेज यहाँ पे आ भी गया। अब मान लो दोस्तों इस बंदे ने अपने फ़ोन को जेब में रखा है या फिर घर पे छोड़ दिया है, बंदे ने मैसेज को देखा नहीं और ये जो बंदा है दोस्तों यहाँ से इस मैसेज को डिलीट कर देता है, यहाँ से डिलीट फॉर एवरीवन कर देता है। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो मैसेज है ना, अब यहाँ पे ये जो मैसेज है दोस्तों ये whatsapp अपना ओपन करेगा तो दोस्तों यहाँ पे फिर से दिस मैसेज वाज डिलीटेड ऐसा दिखेगा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस बंदे की चुटकियों में पोल खोल देंगे कि आखिर तूने ऐसा क्या मैसेज भेजा था। हम तुरंत पता लगा लेंगे कि दोस्तों whatsapp में उसने ऐसा क्या मैसेज भेजा था जो मैं पढ़ न सका। यहाँ पे आपको फिर से वहीं पे सेटिंग के अंदर आने हैं और आपको यहाँ पे वही दोस्तों नोटिफिकेशन हिस्ट्री को सर्च करना है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, नोटिफिकेशन लिख के और हिस्ट्री लिख देनी है। नोटिफिकेशन हिस्ट्री को दोस्तों यहाँ पे सर्च करने हैं और यहाँ पे क्लिक करने हैं। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कि दोस्तों मेरे पास कुछ मैसेज आया है, सात बज के उनचास मिनट पे ये मैसेज आया है। यहाँ पे देख सकते हो कि दोस्तों ये सात बज के उनचास मिनट पे आया है मैसेज और यहाँ पे कुछ तीन नोटिफिकेशन भी आए हैं। यहाँ पे सात पचास पे भी आया है और यहाँ पे उनचास उनचास पे भी आया है। तो यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना नोटिफिकेशन, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये जो एरो दिख रहा है छोटा सा तीर, यहीं पे क्लिक कर देना है और आप देख सकते हो कि एक मिनट पहले इस बंदे ने मैसेज लिखा था हाउ आर यू, और यही वो मैसेज है हाउ आर यू, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि दोस्तों मैंने बिना whatsapp को ओपन किए दोस्तों इस चीज़ का पता लगा लिया कि whatsapp के अंदर उसने क्या ऐसा मैसेज भेजा था। यानी कि दोस्तों whatsapp की डिलीट चैट को हमने देख लिया। और दोस्तों रिकवर करने की बात है तो दोस्तों यहाँ से रिकवर नहीं होगा, बट दोस्तों इसका आप ये पता लगा सकते हो कि whatsapp की डिलीट चैट कैसे देखें, यानी कि उसने क्या ऐसा मैसेज किया था। दोस्तों बहुत ही कमाल का ये ट्रिक है, बहुत सारे फ़ोन के अंदर ये दोस्तों जो सेटिंग है नोटि-, नोटिफिकेशन बार, ये दोस्तों नोटिफिकेशन हिस्ट्री बहुत सारे फ़ोन के अंदर ये नहीं मिलता है। तो दोस्तों आप प्ले स्टोर पे जाके नोटिफिकेशन हिस्ट्री के नाम से कोई एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करके इसका यूज कर सकते हो जिनके फ़ोन के अंदर ये नोटिफिकेशन हिस्ट्री ना हो।
बाकी दोस्तों बहुत सारे हैंडसेट के अंदर मिल जाता है नोटिफिकेशन हिस्ट्री, तो इसका आप यूज करके ये पता लगा सकते हो कि whatsapp की delete chat को कैसे देखें। I hope कि दोस्तों ये जो वीडियो है ना आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो से यदि आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिला होगा तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना।